आपके बाद सम्मानित बुजरत नोजवान साती आवाद शुन रिमातर सक्तिया मंच पर बैठे बुद्धी जीओ आप सभी के चरणों में अर्याना से आए आपके प्यारे बच्चे अरश्चिकारा की आज जोड़ने रहा हो आप सभी सातियों को राज लिती की अब वो कड़ भी सचाई बताना चाहता हूं जो सायद ही कोई बता पाएगा एक बात नोट कर लेना ये जो अब चुनाओ है राजस्थान का अगर इस चुनाओ में आप लोगोंने अपनी एकता नहीं दिखाई जिन्दगी में कभी दोवारा से इंदूस्तान के अंदर चुनाओ नहीं होगा जो बिजेपी सरकार भासपार सरकार जिसको आप लोग ये स्वक्षते हो कि अगर यहां भासपार आएगी आपका विकास करेगी वो एक सक्कर साके अर्याना लगाया आना हमारा सियन है खक्टर साथ जो रियलियों में कहता है नाम है मेरा खक्टर सरकार मेरी खक्टारा इवीप का और बना जो डूंड बेको वादूआ था रहा और इनकी पार्टी का सबसे बड़ा जूलेवाद उनके माहोल का यहीं ही पता कब रात आज बजे लाईवा के बोल देंगे मेतरों अगर अमीर होना है मकान ही बेच दो कब तक आप लोगी छूटे ड़कोसलों में फसे रहोगे याद करो वो दिन जिस वक्त हम गुलाम थे उस गुलामी के वक्त किसान का दलित का सोसन होता था हमारी बेहन बेटियों को हमारी आखों के सामने पीटा जाता था कुछला जाता था आज भी इस वक्त आपकी इस कॉंग्रेस राज के सरकार में अभी अभी एक वीडियो वाइरल हुई थी आप समने देखी होगी हमारी बेटियों के साथ वही आलात आज किये जाते हैं आप लोगों ने चीज़ छीक लेनी चाहिए एक बार यहां सरकार कॉंग्रेस बढ़ाती है एक बार वीजेपी दोनों एक इथारी के सटे बटे हैं एक बार वो खेलता है दूसरी बार वो अखिर आप सबसे पूतरा चालता हूं किसान की दलिट की मजदूर की सरकार कब आएगी वो सरकार जब आएगी आप लोगों के सामने दो कोई नूर इकटे हो गए है जो एक बाबा साथ का दिवाना है तो दूसरा छोटू राम का और इस इंदूस्तान के अंदर जिसने सविदान लिखा बाबा साहब उसके दिवानों के साथ आज भी क्या किया जाता आप लोगों को पता है जब रामनात कोविन एक तलीट समाज का बेटा राश्टर पती बन्या और उसने वाविदान सभा के अंदर अपने पैर रखे उ उस्विदान सभा को गंगाजल से दोया गया गंगाजल से कि एक दलीट के पैर रखने से वो दुशी दो गई आज भी दलीट भाईयों के साथ इतना अत्याचार होता है बोली पर नहीं रखने दिया जाता मुझे तक नहीं रखने दी जाती आज भी दलीट बेटियों को ग आप सभी को एक बात बता देना चाहता हूँ मैं एक अनुमान का सेमिक इन दलीट भाईयों की घोड़ी के आगे लटके जोर पर हम ख़गे होंगे और हम देखें यह उस घोड़ी को कुन रोखी था अब लगाई है किसान की मजदूर की दलीट की स्वजिती अधिवाशी की फुल्वाशी की इस देश के असली राजे तुम हो तुम अपनी ताकत को पहचानो और इन आथों को मजबूत करो एक किसान जब ठेट में जाता है अपने साथ दोई चीजों का इंकिसाम करता है चा चाय का और पानी का तो मिवें चाय दालो और वेपानी रखो आप आप सभी को बता देता हूं भाश पाटी कट बाट रही थी आपसमें काना फूसी चल रही थी शाथ आप तो चाहः वाले के नाम से आपका परचार कर रहे थे चाहे को तो गैचली में संदर सेकर दाल ले गया आप सभी को बता देता हूँ ये अंतिम लड़ाई यगर इस लड़ाई के अंदर आप लोगोंने अपनी ताकत नहीं दिखाई इस लगाई के अंदर आप लोगे ने अपना जोर नहीं दिखाया जीवन में आप लोगों के लिए आगे कोई योधा और कोई लड़ने वाला नहीं रहेगा हमुमान जी, संदर जेकर जी, दोनों एक गरीब परिवार से, मजदूर परिवार से, किसान परिवार से संग्राज करके आप लोगों के लिए वो लड़ाई लड़ रहे हैं, आप लोगों के लिए वो एक तावराई हैं, आप लोगों के लिए इस परिवार को एक किया है अब आप लोगोंने अपड़ी ताकत दिखा रही है और मैं ये चाहता हूँ राजस्थान के अंदर से 200 सीटों के 200 अनुमान और 200 चंदर सेकर निकल के आए और भाई साथ के हाथ मजबूत करें आप सभी साथों ने इतरा प्यार इतरा मान समान दिया आप सभी साथों का धन्य आप राम राम जये हिंग जये भी हिंग जये चुटू राम बहुत बहुत शुक्रिया हर्षान